नमस्कार, जय साई राम। मैं Brij mohan suri, motivational speaker, Sai Granth writer, red book expert, स्वागत कर रहा हूं आपका आपके इस चैनल में। ये चैनल आपका अपना चैनल है। आप जानते हैं प्रतिदिन मैं एक नया विषय लेकर आपके समक्ष हाजिर होता हूं। तो आज नया विषय लेकर मैं हाजिर हूं। तो आइए सुनते हैं आज का नया विषय। जय साई राम, नमस्कार। अब हम बात करेंगे 20 September. 20 September की आप जानते हैं रविवार का दिन है और रविवार का दिन जब होता है तो ये आपके सूर्य को उच्च करता है। यदि रविवार का उपाय दिल से करते रहें तो सूर्य उच्च के हो जाते हैं और बहुत लाभ देने लगते हैं। साथ में आपको बताऊंगा परिवार से रोग समाप्त करने के लिए एक बहुत ही अच्छा टोटका। मेरा जो ये वीडियो है, जो ये एपिसोड होता है प्रतिदिन का, इसमें एक उपाय बताया जाता है प्रतिदिन का और एक टोटका बताया जाता है। यदि आप इनको करते रहें तो ज़िंदगी बदल जाती है, क्योंकि नौ के नौ ग्रह आपके उच्च के हो जाते हैं, नौ के नौ ग्रह आपके शांति देने लगते हैं, नौ के नौ ग्रह आपके बहुत ही उच्च के हो जाते हैं, जिससे आपको लाभ मिलने लगता है। तो आज मैं अभी आपको बता रहा हूँ रविवार का उपाय। रविवार का दिन है, थोड़ा सा गुड़ ले लीजिए, थोड़ा सा गुड़ ले लीजिए और साथ में पांच कपूर की टिकिया, पांच कपूर की टिकियाँ ये आप किसी धर्म स्थान में चढ़ा दीजिए। पांच कपूर की टिकिया और गुड़। यदि आपने किसी को दान करना है फिर कपूर की टिकिया मत लीजिएगा, फिर सिर्फ गुड़ लीजिए और गुड़ का दान कर दीजिए। यदि जल प्रवाह करना है फिर भी गुड़ का दान, जल प्रवाह कर दीजिए, कपूर को फिर नहीं लेना है। यह बहुत शक्तिशाली उपाय है। हाँ, इतना ध्यान रखिएगा कि जिस पैकेट में आप गुड़ रखें उसमें कपूर मत रखें, वरना उसमें स्मेल आ जाएगी। अलग-अलग रखें। ये बहुत प्रभावशाली उपाय है जो आपके सूर्य को उच्च का करेगा और आपको ज़िंदगी में आगे बढ़ने की एक नई राह देगा और आपकी जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है उसको बहुत अधिक बढ़ाएगा। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम रोगों से बचें, कैसे कौन सा टोटका करें जिससे कि जो रोग हमें तंग करते हैं वो ना तंग करें और हम रोगों से बचते हुए ज़िंदगी में आगे बढ़ सकें।
सबसे पहले आपसे निवेदन है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मेरे वीडियो आपको मिलते रहें। फिर आपको बताना चाहूँगा, नवरात्रों में तीन वस्तुएँ आपने लानी है जो नवरात्रे आ रहे हैं, उसकी तैयारी अभी कर लेनी है। इस वीडियो के नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, उसे आप क्लिक करेंगे तो वीडियो खुल जाएगा। उस वीडियो को देखिए और वह तीन चीज़ें अपने निवास पर ले आइए तो आपकी लाइफ बदल जाएगी। उन तीन चीज़ों से आज ही उसकी तैयारी शुरू कर दीजिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, नवरात्रों में ले आए ये तीन वस्तुएँ एस इस हेडिंग के साथ है। तो आइए अब आपको बताऊँ कि क्या करना है जिससे कि रोग आपके घर में कभी प्रवेश ना कर सकें। फिटकरी का चूरा बना लीजिए, थोड़ी सी फिटकरी लीजिए, उसको पीस लीजिए और एक शीशी में बंद करके रख लीजिए। प्रतिदिन उस चूरे में से एक चुटकी चूरा अपने मुख्य द्वार के बाईं ओर और एक चुटकी चूरा मुख्य द्वार के दाईं ओर, इस तरह आप रोज़ाना एक एक चुटकी फेंक दिया करें किसी भी समय में, सूर्य डूबने से पहले पहले। सुबह करें तो ज़्यादा अच्छा है। और प्रतिदिन एक नियम बना लें, इससे किसी प्रकार का रोग, जादू टोना, किया कराया, नज़र लगना, बुरी आत्मा, सबका प्रवेश आपके निवास के अंदर वर्जित हो जाएगा। नेगेटिव वाइब्रेशन तक आपके निवास के अंदर नहीं जा सकेगी। बहुत प्रभावशाली टोटका है, इसको कीजिए, बहुत अधिक लाभ आपको मिलने वाला है, बहुत अधिक सुख आपको मिलने वाला है। इजाज़त चाहूँगा, यदि आपको कोई समस्या है, जन्म कुंडली से रिलेटेड नहीं है तो आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, उसका जवाब आपको तीन चार दिन में मिल जाएगा। यदि आप जन्म कुंडली से रिलेटेड कोई समस्या बताएंगे तो आपको जन्म कुंडली दिखानी पड़ेगी। जन्म कुंडली दिखाने की फ़ीस सात सौ रुपये होती है, जो हम परमार्थ के कार्यों में इस्तेमाल करते हैं। सात सौ रुपया आपसे लेते हैं तो हम सेवा भाव में लोगों में भी इस्तेमाल करते हैं। तो ये जन्म कुंडली यदि आपने दिखानी है वो भी आपको व्हाट्सएप पर ही भेजनी पड़ेगी। जवाब उसका आपके जन्म कुंडली के अनुसार मिलेगा। साधारण जन्म कुंडली है तो तीन चार दिन में मिल जाएगा। यदि कोई योग है, कोई प्रॉब्लम है कुंडली में तो समय लग जाता है, क्योंकि हम आम एस्ट्रोलॉजर की तरह नहीं देखते हैं कि महादशा अंतर्दशा देखी और उसी समय बता दिया लाभ हो ना हो। हम उसकी पूरी स्टडी करते हैं, इसमें कौन कौन सा योग है, कैसे योग बनेगा, कैसे लाभ होगा। यदि हमें योग मिल जाए तो उसमें फिर टाइम लगता है, इसलिए समय ज़रूर दिया कीजिए जहाँ भी एस्ट्रोलॉजर को आप जन्म कुंडली दिखाते हैं। हाँ, लाभ आपको अवश्य होगा, ज़िंदगी आपकी बदल जाएगी, ये बात पक्की है। तो आप यदि जन्म कुंडली दिखाना चाहते हैं तो आप जन्म कुंडली दिखा सकते हैं। यदि आप कोई सवाल पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं। फालतू के मैसेज कृपया मत किया करें। जो आप चित्र भेज देते हैं, फूलों की फ़ोटो भेज देते हैं, वो मत भेजा करें, वो हमें डिस्टर्ब करते हैं। हमें आप भगवान का नाम लिखकर भेजेंगे तो हमें खुशी होगी, फालतू के मैसेज देखकर खुशी नहीं होती है। और वैसे भी जब आप अपना कोई सवाल लिखकर पांच मैसेज दूसरे इधर उधर के भेज देते हैं तो आपका सवाल बीच में दब जाता है, पता ही नहीं चलता और हमें लगता है ऐसे ही किसी ने भेजा है, हम उस उसको छोड़ के आगे चले जाते हैं। इसलिए जब आप सवाल लिखें तो फिर कोई मैसेज मत करें, ताकि सीधा ध्यान सवाल की तरफ जाए। तो अब इजाज़त दीजिए, नमस्कार। और फ़ोन मत कीजिए, फ़ोन यहाँ पर कोई नहीं उठाता है। Nine eight one double four five zero eight zero two मेरा नंबर है, व्हाट्सएप भी नंबर है, पेटीएम नंबर भी यही है, व्हाट्सएप नंबर भी यही है, गूगल पे नंबर भी यही है। तो अब इजाज़त दीजिए, नमस्कार, खुश रहिए और अपना ध्यान रखिए।